हेलो प्रेंट्स स्वागत है आपके मिन आच्वी के कचन माें तो आज हम बनाएंगे मिर्ची का चार है तो मैंने मिर्ची को चीज दोह लिया था और इनको 3-4 गंटे में दूप दिखाओंगो और इसमें बीच में इस तरह से चीला लगा लगा लोगे सारी मिर्चर में आपको तीन से चार गंटे की दूप दिखाएंगे तो फ्रेंट्स में चैनल से सूप गई है यह देखिए यह में विल्कुल भी नमी नहीं है तो अब हम इनको बनाने के लिए चलेंगे उनके लिए मसाली बनाने के लिए फ्रेंट्स यह मैंने एक किलो के करी मिर्च लिए चलती है इस गिले मसाली देखने के लिए तो मैंने चार चमज सौफ लिए यह दो चमज के करी मेथी के दाने लिए और यह दो दो चमज मोटी रा इसके लिए याए मैना चार चमच सुखा दनिया, चार चमची नमक लिया है, तीन चमच हल्दी और तीन चमच कश्मीरी लाल मरिश लिया है, थोड़ा सा हींग जाएगा इसमें, थोड़ा पिस्दब के लिए मैं विनेगर डालोगे, तो चलते हैं, तो फ्रेंट, मैं इन मसाल में कोई नमी है, तो यह से चली जाएगी, तो इनको फोड़ा सा बोन लेंगे, यह द्यान रंगने राएक बात है, कि नमी नहीं होनी चाहिए किसी भी चीज में, मिल्च भी अच्छी तरह सूख जानी चाहिए, और वह सूखी ना हो, यह बहुत जरूरी है, कि मसाले साले नमी नहीं हो, तो मैं दूप अच्छे से लगाए, तो इसको अच्छे से बूलेंगे, कलर बदलने दर, इधर मैंने दूसरे कड़ाई में ले लिया है, सरसो बतेल, इसको गरब होने देंगे, क्योंकि यह घर का तेल है, तो हम इसको अच्छे से पकाएंगे, जो बार से लगे में सब्सक्रावें, इसको निए बूरेंगे, नहीं तो अच्छार करवा हो गया, इसको बार में दिलेंगे अलका सा घंगार्या कर दालेंगे, इसको अच्छार कर दोगिए, तो करद दोगी बद रभाँ जाने लगे, प्र फूरा से क्ऴड़ा होने तो बकिए, य इसको पकाते है थैंडा कर लेंगे एक दम गरम देल नहीं जालेंगे तो यह भी पकना शुरू हो गया है आप चाहे तो बच्ची के बीज निकाल लें लेकिन में इसको इसको रहने दूँगी यह तिना टेस्टी अचार बनता है यह आप सब्सकी खाना भूल जाएंगे रोटी के साथ तो एक बार इसको जरूब ट्राय करें करने तो अब यह हल्का गरम बह गया है और हल्का सा गरम ह तो इसमें में यह हल्दी नमक सुखा दनियों और यह तश्मिर लाल में चीव डान दूँगी अगर इनमें भी कोई नमय होगी तो वो निकाल जाएगी यह तो यह बनके दरम हो जाएगी तो आप एज निकों भी शविक्स कर लेंगे इतना अच्छा लारा राएंगे और मस इसे मिक्स कर लेंगे सबको आप institut पर्वा इसको भी मिक्स करें इसके साथ पचलते हैं इसको पीसने के लिए इसको तोड़ा जड़ा ही पीसेंगे के बारीक नहीं पीसेंगे इसको लिए मैंने मिक्सी जार में हम इसको पीस लोगी मेरा ये बढ़तान भी थोड़ा गरा में तो रहा कलोड़ी को भी मैं से बूल देंगी इसमें डाल दिया है इसकी जो दमी हो धी हो निकल जाएगी तो तरहीके फ्रेंस मसाली पीस गहें हम इनको डाल दूगे कोई भी बढ़ा बटर लेले तो चलते हैं आप मेर्चे बढ़ने के लिए तो प्रेंस मैस में डालने दो चुमचे तेर सारा नहीं डालेंगे भी थोड़ा सी डालेंगे इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से हाथो से करेंगे अच्छे से बढ़ा जाएगा मर्चों में निकले राने अब यहीं इसकाय में डालूंगे दो ड़कन्स सिरका इसको प्रिजर्व करने के लिए होता है और हमकी कटास के लिए थोड़ाई डालेंगे इसको भी मिक्स कर लेंगे तो हम लिए हमने मिट्चे और हम इसमें ऐसे बढ़ते जाएगे मसाले कि मैं सारी मिर्चे ऐसे बढ़ लूगी तो बैसे सारी मिर्चे बढ़ लूगी तो देखेंगे मैंने सारी मिर्चे बढ़ दी है सबको अच्छे से बढ़ दिया है अच्छे से मसाले से अब मसाला बची भी गया है तो चलते है इसको यह तेल है जो मैंने गरम किया था अगे टंडा हो गया है गया अगे इसको एक मिर्च को इसमें लगाते जाएंगे तेल में और इसको जार में मैंने काच का जाल ले लिया है इसमें डालती जाओंगी कि अ क्याक के पास कोई भी जार हो प्लास्टिक का हो या चीनी विट्टी का हो अ कि अ कि अ जाल में सारी इनुर्च डालोंगी अ बाकी बची तेल को में इसके उपरसे डाल रहें तो जो मसाल बच गया है तो मैं अगली वार जो अम्रिच का चाह डालूगी इसमें कामा जाएगा मिले तो देखें पैंस मैंने इस जाल में डाल लिया है और बाकी जो स्वरशो का तेल बचा है वही मैं इसमें डाल लूगी बलकी इतने सारी मेरिच थी के मैं अगर अचार खराब होने लगे तो उसके लिए जरूरी है कि आप इसको उपर तक बढ़ने फिर आचार खराब नहीं होगा चार से चार साल करतें तेकिन उसके लिए आपको जो खाने का चार है वह अलग से निकालना पड़ेगा ऐसा ना ह क्यों कर दो कि वुद्शी में साचार निकाल है और फाइं ओकड़ाएं अचार साल रखना है तो उसका बड़ा-बड़तन अलग से बि Collado Word क हाने वाले इसको तो तीन दिर की दूप जरूर दिखाने बहुत जरूरी है और मैं स्क्राइक अधिन बन अर इसको मैं अलसे दूप दिखाऊंगी सुबह दूप में रग दें और शाथ ठोट ढालें तीन चार दिन यह जरूर करें एक डब बैये है तो इतना सारा चार बन गया यह यह मोटी मि अगर आपको मेरे रैसीप अच्छी लगती हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए कमेंड कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू